इसके शॉर्ट नोट हम कर चुके हैं, समरी हम कर चुके हैं। अब हम करने जा रहे हैं सॉल्यूशंस, जो आपकी बुक के नोटबुक के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको हम समझ के करेंगे ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, जो मैंने ट्रिक्स बताई थी आई होप आपको याद होंगी सब। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, solution turn red litmus blue. एक सॉल्यूशन है जो रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट करता है। इसकी ट्रिक क्या थी, आपको आंसर देखने की ज़रूरत ही नहीं है। ब्लू जो कन्वर्ट करता है वो बेस होता है, ठीक है, वो बीटर होता है। तो जो बेस होता है उसके साथ ब्लू हमने कनेक्ट किया था, बी से बी, बी से बीटर, ठीक है। तो उसका हमें टेस्ट से भी पता चल जाता है कि वो बेस है, उसका ब्लू कलर चेंज किया है। और बेस का पीएच कितना होता है, सेवन टू फोर्टीन, हमने ये देखा था। किसकी वजह से होता है ये, ओ एच नेगेटिव आयन की वजह से होता है। तो उसका पीएच कितना होगा, ठीक है, इसमें सेवन टू फोर्टीन कौन कौन सा दिया हुआ है, ठीक है, वन है एसिड है, फोर है एसिड है, फाइव है एसिड है, टेन क्या है, बेस है। क्यों? क्योंकि इसका पीएच सेवन टू फोर्टीन है, ठीक है। इस तरह से आप याद करोगे, आपको बहुत आसान लगेंगे ये questions. A solution react with crushed egg shell to give a gas, it turns limy water milky, lime water milky. The solution contain, ये सॉल्यूशन में क्या है, देखिए एक सॉल्यूशन है जो क्रश करता है egg shell, crushed egg shell के साथ एक गैस निकालता है और ये लाइम वाटर को मिल्की कर देता है। ये सॉल्यूशन क्या है आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा रिएक्ट करता है और कौन सा नहीं करता है, ठीक है। तो एच सी एल जो इसका आंसर है वो क्यों है, एच सी एल तो इसका आंसर है ये तो आपको पता चल गया, वो क्यों है, क्योंकि जो एग शेल होती है वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, ठीक है। और ये कैल्शियम कार्बोनेट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है और वो हाइड्रोजन गैस निकालता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालता है, ठीक है। जो लाइम वाटर है वो मिल्की हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड जब इससे पास होती है इस वाटर से तो वो मिल्की हो जाता है। ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर टेन है, ten M L of solution of N A O H is found to be completely neutralised by eight M L of given solution of H C L, ठीक है। एक एन ए ओ एच का सॉल्यूशन है, ठीक है, और दूसरा एच सी एल का सॉल्यूशन है, न्यूट्रलाइज कर देता है टेन एम एल को एट एम एल, ठीक है। If we take twenty M L of the same solution, देखिए कुछ भी नहीं है लेकिन आप ten M L twenty M L आप सोचोगे कि कुछ निकालना है, इसमें कुछ भी नहीं निकालना। अगर टेन एम एल सॉल्यूशन को न्यूट्रलाइज करता है एट एम एल, तो ट्वेंटी एम एल को कौन न्यूट्रलाइज करेगा, कितना होना चाहिए, देखिए टेन एम एल को करता है एट एम एल, तो अगर टेन से ट्वेंटी किसी तरह से रिलेटेड है या एट किसी तरह से रिलेटेड है, आप ये तो देख सकते हो, छोटा सा है ये, छोटी सी बात है बिल्कुल।
टेन में एट करता है तो टेन का डबल ट्वेंटी है, तो एट का डबल ही चाहिएगा हमें ट्वेंटी के लिए। कितना होगा? सिक्सटीन एम एल होगा, सिंपल। ऐसे क्वेश्चन से बच्चे डर जाते हैं और बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होती है, क्यों ना टाइम लगता ना उनको कुछ दिमाग लगाना, सीधा आपको ये देखना है कि क्या बोल रहा है। सिर्फ एन ए ओ एच डाल दिया, एच सी एल डाल दिया और बच्चे जो हैं डर जाते हैं। Which one of the following type of medicine is used to for treatment of indigestion? Indigestion क्यों होता है? जब हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, ठूस ठूस के खा लेते हैं, जैसे बहुत दिनों में मिला हो, तो एंटा एसिड होता है जो, अ, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम को कंट्रोल करता है, ठीक है। जो हम ज़्यादा खाते हैं उसकी वजह से ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से इंडाइजेशन हो जाता है, और इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एंटा एसिड लेते हैं, सिंपल। फिफ्थ क्वेश्चन है, write word equation and then balance equation for the reaction taking place. देखिए ये जो क्वेश्चन है इसमें वर्ड इक्वेशन और ये आपने जो ये लिखा हुआ है ना डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, तो ये जिंक के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा, जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। देखिए जितने भी हैं सारे एसिड हैं, एसिड सारे हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन हालाँकि कम आते हैं, लेकिन ये चीज़ तो आपको क्लियर हो ही गई होगी ना, आप के हाइड्रोजन गैस निकलती है, ठीक है। उसके बाद जैसे फर्स्ट में है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है, ठीक है, और जिंक के साथ तो जिंक सल्फेट बनेगा, है इस तरह से। लास्ट वाला देख लो, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, वो आयरन के साथ है, रिएक्ट कर रहा है तो आयरन क्लोराइड बनाएगा, ठीक है, क्लोरिक एसिड है ना, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो जो भी आपको यहाँ पे मेटल दिया हुआ है वो उसके साथ रिएक्ट तो ज़रूर करेगा। उसके बाद आता है हमारा sixth question, compound such as alcohol, glucose also contain hydrogen but are not categorised as acids. जो अल्कोहल वगैरह हैं उनमें हाइड्रोजन आयन तो होती है, जैसे बाकी एसिड्स में होती है, लेकिन उनको कैटेगराइज नहीं किया गया है, एसिड नहीं माना है। क्यों? डिस्क्राइब करना है एक्टिविटी के साथ इसे प्रूव करने के लिए। देखो भाई एक सीधी सी बात है, अगर आप हाइड्रोजन आयन जिस जिस सॉल्यूशन में होते हैं और उसे एसिड बता दोगे, स्पेशली अल्कोहल को, तो लोग मर जाएँगे, पिएँगे क्या, है ना। ये मजाक की बात है, लेकिन ये हाइड्रोजन आयन होने के बाद एसिड इसे नहीं कहते, एसिड नहीं होता ये, लेकिन फिर भी ये कम नुकसान की नहीं होती है, ये मार डालती है बहुत लोगों को। मैंने लाइव देखा है कि शराब पीने से लीवर ख़राब हो गया, मर गए लोग। तो इसमें आंसर में क्या लिखेंगे हम, खैर वो तो एक मजाक की बात थी। Prepare solution of glucose, alcohol, hydrochloric acid, पहले आप इनके सॉल्यूशन बनाइए, ठीक है। ड्रिल करिए टू होल रबर कॉर्क में और two iron nails in holes में डाल दो, ठीक है। रबर कॉर्क में टू होल्स करने हैं और आयरन नेल्स इसके अंदर डाल देनी है। Two different coloured electric wires and keep it in each M L beaker. जो ये आपने शराब डाली है, ये जो भी सॉल्यूशंस हैं ग्लूकोज, अल्कोहल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के, इनमें जो दो होल किए थे उसमें दो डिफरेंट कलर के वायर डाल दो। तो जो फ्री एंड है इन वायर्स के सिक्स वोल्ट बैटरी के साथ कनेक्ट कर दो और इसको सर्किट को कंप्लीट कर दो। आपने बैटरी वाला पड़ा हुआ है ना, इस तरह से बैटरी को शेल को दिखाते हैं, ठीक है, सेल्स को। फिर क्या करना है, आपने डाइल्यूट एच सी एल को एक बीकर में डालना है और जो है वो करंट को उसमें पास करना है। फिर आपने देखना है कि क्या वो बल्ब जो है वो हमारा ग्लो कर रहा है, ठीक है, ये आपने नोट करना है। इस एक्टिविटी को डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ भी काम देखना है, ग्लूकोज और अल्कोहल सॉल्यूशंस अलग-अलग सॉल्यूशंस के साथ अलग-अलग देखना है। इसी तरह से बीकर में डालना है, उसका जो कैप है उसमें दो होल करने हैं, डिफरेंट कलर की वायर लेनी है, एक उसको उन दोनों वायर्स का एक कंप्लीट सर्किट बनाना है, एक साइड बैटरी के साथ कनेक्ट कर के और दूसरी साइड बल्ब लगा के, और फिर उसमें से सिक्स वोल्ट का करंट पास करना है और देखना है कि किसमें से बिजली पास हो रही है। जिसमें बल्ब ग्लो करेगा वो एसिड है। अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा तो इसका मतलब है वो ग्लूकोज है या अल्कोहल है, इन दोनों में से मतलब करंट पास नहीं होता। फिर आता है जो बल्ब ग्लो कर रहा है वो इंडिकेट कर रहा है कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट हो रहा है उस सॉल्यूशन में, वो सॉल्यूशन से इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है। एसिड सॉल्यूशंस के पास आयन होते हैं और ये मूवमेंट जो होती है आयंस की, यही रिस्पॉन्सिबल होती है कलर्स के लिए। क्वेश्चन में इतना ज़्यादा पूछा नहीं है लेकिन हम बता रहे हैं, इससे एग्जामिनर को लगता है कि नॉलेज है बंदे को। जो एसिड है उसमें से एक बल करंट पास हो रहा है, क्यों? क्योंकि उसमें आयंस हैं, क्योंकि ये आयंस मूव कर रहे हैं। इतनी सी बात आपने एक्स्ट्रा बतानी है और ये बताने के साथ साथ या तो आप उसे हाईलाइट कर दें या उसमें अलग से नोट डाल दें कि ये पॉइंट नोट करने वाले हैं। लेकिन ग्लूकोज और अल्कोहल सॉल्यूशन में फ्री आयन नहीं होते, इसलिए उसमें करंट पास नहीं होता। बात तो ये दोनों ही सेम है, यहाँ पे भी यही बात लिखी हुई है कि आयंस थे इसलिए वो मूव कर रहे थे, इसलिए करंट पास हो रहा था। लेकिन हमने दोबारा से ये लिखी है कि ग्लूकोज में और अल्कोहल में आयंस नहीं है, इसलिए वो मूव नहीं कर रहे और इसलिए करंट पास नहीं हो रहा। समझ गए? इतनी छोटी सी बात है और आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स दिला देगी ये। लेकिन भैया पढ़े कौन किताबें खोले। या फिर इसमें आपने ये करना है, जो आपको सॉल्यूशंस दिए हुए हैं लिटमस पेपर लेना है, दो लिटमस पेपर ले लो ब्लू कलर के, उनको ग्लूकोज सॉल्यूशन में डालो और अल्कोहल में डालो, ठीक है। अगर आप नोटिस करते हो ब्लू लिटमस पेपर क्या हो जाता है, रेड कलर का हो जाता है, ठीक है। वो सारे जिसमें रेड कलर का हो जाएगा वो क्या है, एसिड है। एसिड से गुस्सा आता है, है ना, एसिड सुनते ही गुस्सा आता है, वो रेड कलर को, रेड कलर में हो जाता है लिटमस पेपर। अगर इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा ब्लू लिटमस पेपर में तो वो एसिड नहीं है, ठीक है। ये भी दूसरा तरीका है, आप इलेक्ट्रिक करंट पास करने के बजाय आप ये भी यूज़ कर सकते हो। जो एसिड है ब्लू लिटमस पेपर किसमें हो जाएगा, रेड में। जो एसिड नहीं है वो ब्लू लिटमस पेपर को कोई चेंज नहीं करेंगे। सेवेंथ क्वेश्चन है, why does distilled water not conduct electricity whereas rain water does. Distilled water में कोई इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती, बल्कि जो रेन वाटर होता है उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास होती है। क्यों? देखिए, जो रेन वाटर होता है ना उसमें डिजोल्व गैसेस होती हैं जो बारिश के पानी में, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है। तो ये गैसेस क्या करती हैं, ये गैसेस पानी में डिजोल्व हो जाती हैं, जो एसिड बनाती हैं, कार्बोनिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, जो जिसको एसिडिक रेन भी बोलते हैं। तो ये क्या करती है कि आयंस में टूट जाती हैं, जब पानी में मिक्स हो जाती हैं तो ये आयंस में टूट जाती हैं, इसलिए रेन वाटर कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी को। जबकि जो डिस्टिल्ड वाटर होता है उसमें कुछ डिजोल्व सॉल्ट्स गैसेस कुछ भी नहीं होता, इसलिए ये कोई आयंस नहीं रखता अपने पास, और इसलिए कोई आयंस की मूवमेंट ही नहीं होगी तो बिजली कैसे पास होगी, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ सेवन क्वेश्चन तक करेंगे हम, नेक्स्ट वीडियो में जो बाकी के बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको करेंगे। इनको अच्छे से पढ़ना, अच्छे से रिवाइज करना, लिख कर देखना, नहीं तो आप समझने के लिए इसे सुनो और बाकी जो आपकी टीचर ने करवाया है उसे ही पढ़ना, उसे ही करना, ठीक है। Thank you for watching Life Science Cafe.